आठ बारह। काल और वाच्य। काल, पढ़िए और समझिए। खिलाड़ी मैच खेल रहे हैं। रोशनी कल दिल्ली गई थी। हम हवाई जहाज़ द्वारा न्यूयॉर्क जाएँगे। उपरोक्त वाक्यों में गई थी, खेल रहे हैं तथा जाएँगे शब्दों से क्रियाओं के भिन्न भिन्न समय में होने का बोध हो रहा है। व्याकरण में क्रिया के घटित होने के समय को काल कहते हैं। क्रिया के जिस रूप से कार्य के होने या करने के समय का पता चलता है, उसे काल कहते हैं। काल के भेद। काल के तीन भेद होते हैं। एक, वर्तमान काल। दो, भूतकाल। तीन, भविष्यत काल। एक, वर्तमान काल। क्रिया के जिस रूप से कार्य के चल रहे समय में होने या करने का बोध होता है, उसे वर्तमान काल कहते हैं। जैसे निशा चित्र बनाती है, टेलीविज़न पर क्रिकेट मैच आ रहा है। उपरोक्त वाक्यों में बनाती है तथा आ रहा है क्रियाओं से कार्य के वर्तमान समय में होने का बोध हो रहा है, अतः ये वर्तमान काल की क्रियाएँ हैं। वर्तमान काल के तीन भेद होते हैं, क, सामान्य वर्तमान काल, ख, अपूर्ण वर्तमान काल, ग, संदिग्ध वर्तमान काल। क, सामान्य वर्तमान काल। क्रिया के जिस रूप से कार्य के वर्तमान काल में सामान्य रूप से होने का पता चले, उसे सामान्य वर्तमान काल कहते हैं। जैसे, दिनेश पुस्तक पढ़ता है, राम पूजा करता है। ख, अपूर्ण वर्तमान काल। क्रिया के जिस रूप से यह पता चले कि कार्य वर्तमान काल में प्रारंभ होकर अभी भी चल रहा है, उसे अपूर्ण वर्तमान काल कहते हैं। जैसे, रजिया नमाज़ पढ़ रही है, देवांश नाच रहा है। ग, संदिग्ध वर्तमान काल। क्रिया के जिस रूप से कार्य के वर्तमान काल में होने का संदेह हो, उसे संदिग्ध वर्तमान काल कहते हैं। जैसे, अभिषेक आने वाला होगा, प्रणय इस समय पढ़ रहा होगा। दो, भूतकाल। क्रिया के जिस रूप से कार्य के बीते हुए समय में होने या करने का बोध हो, उसे भूतकाल कहते हैं। जैसे, भारतीय क्रिकेट टीम वेस्टइंडीज गई, सोनम ने स्वादिष्ट खीर बनाई। उपरोक्त वाक्यों में गई तथा बनाई क्रियाओं से कार्य के बीते हुए समय में होने का बोध हो रहा है, अतः ये भूतकाल की क्रियाएँ हैं। भूतकाल के छह भेद होते हैं। क, सामान्य भूतकाल, ख, आसन्न भूतकाल, ग, पूर्ण भूतकाल, घ, अपूर्ण भूतकाल, अंग, संदिग्ध भूतकाल, च, हेतु हेतुमत भूतकाल, क, सामान्य भूतकाल। क्रिया के जिस रूप से कार्य के भूतकाल में सामान्य रूप से होने का पता चले, उसे सामान्य भूतकाल कहते हैं। जैसे, रेखा ने कई गीत सुनाए, सुमित ने पुस्तक पढ़ी।
ख, आसन्न भूतकाल। क्रिया के जिस रूप से कार्य के भूतकाल में अभी अभी समाप्त होने का पता चले, उसे आसन्न भूतकाल कहते हैं। जैसे, मैंने जूते पॉलिश करके रखे हैं, प्रियंका बाज़ार से आ गई है। ग, पूर्ण भूतकाल। क्रिया के जिस रूप से यह पता चले कि कार्य भूतकाल में बहुत समय पहले ही पूरा हो चुका है, उसे पूर्ण भूतकाल कहते हैं। जैसे, चोर भाग चुका था, वह मकान मैंने बनवाया था। घ, अपूर्ण भूतकाल। क्रिया के जिस रूप से यह पता चले कि कार्य भूतकाल में प्रारंभ तो हो चुका था, परंतु अभी पूरा हुआ है या नहीं, इसका ज्ञान न हो, उसे अपूर्ण भूतकाल कहते हैं। जैसे, कर्मचारी कार्यालय जा रहे थे, किसान फ़सल काट रहे थे। अंग, संदिग्ध भूतकाल। क्रिया के जिस रूप से कार्य के भूतकाल में पूर्ण होने का संदेह उत्पन्न हो, उसे संदिग्ध भूतकाल कहते हैं। जैसे, कल्पना बर्तन साफ़ कर चुकी होगी, वह अलीगढ़ से लौट आया होगा। च, हेतु हेतु मत भूतकाल। क्रिया के जिस रूप से कार्य के भूतकाल में होने का संकेत तो मिले, किंतु किसी कारणवश कार्य हो न पाए, उसे हेतु हेतु मत भूतकाल कहते हैं। जैसे, यदि तैयारी की होती तो वह अच्छे अंक पा लेता। यदि तुम समय पर आते तो गाड़ी न छूटती। तीन, भविष्यत काल। क्रिया के जिस रूप से यह पता चले कि कार्य आने वाले समय में होगा, उसे भविष्यत काल कहते हैं। जैसे, हलवाई जलेबी बनाएगा, मैं अभी गृह कार्य करूँगा। उपरोक्त वाक्य में बनाएगा तथा करूँगा क्रियाओं से कार्य के आने वाले समय में होने का बोध हो रहा है, अतः ये भविष्यत काल की क्रियाएँ हैं। भविष्यत काल के तीन भेद होते हैं। क, सामान्य भविष्यत काल, ख, संभाव्य भविष्यत काल, ग, हेतु हेतुमत भविष्यत काल। क, सामान्य भविष्यत काल। क्रिया के जिस रूप से कार्य के भविष्यत काल में सामान्य रूप से होने का पता चले, उसे सामान्य भविष्यत काल कहते हैं। जैसे, कल हमारा कार्यालय खुलेगा, समीर दादाजी के साथ जाएगा। ख, संभाव्य भविष्यत काल। क्रिया के जिस रूप से कार्य के भविष्य काल में होने का संदेह या संभावना पाई जाए, उसे संभाव्य भविष्य काल कहते हैं। जैसे, शायद शिवांगी भी गाना गाए। संभव है कि इस व्यापार में लाभ। पाठ बारह।